तो अगर आपके Bluetooth speaker का charging port या charging jack अंदर चला गया है और charging connector ठीक तरह से नहीं लग पा रहा है तो आपको अपने Bluetooth speaker को open करना ही होगा तो यहाँ पर friends इसके यहाँ पर दो screw होते हैं उनको यहाँ पर आपको open कर लेना है उसके बाद यहाँ पर sticker होता है इसको निकाल कर देखें तो यहाँ भी दो screw होते हैं उनको आपको निकाल लेना है उसके बाद जब आप इसको खोलेंगे तो आपको दिख जाएगा तो हमें यहां पर कुछ और ही सोचना होगा, तो हमारे पास यहां पर एक है connector cable, जिसमें की female charging jack यहां पर लगा हुआ है, और इसको friends यहां से बीच से हम cut कर देते हैं, और इसके जो अंदर के दोनों wire हैं, उनको हम वार यहां पर निकाल लेते हैं, अब हमको इस connector को यहां पर इसमें fit करना है, तो इसके लिए friends अब हमें जगा बनानी होगी, इसको हमें hole करना होगा, तो यह दीगी यहां पर इसना hole हमने कर दिया है, इसमें अभी आसानी से यहां फिट हो सकता है, अब friends यह जो connector है, इसके दोनों wire के connection के लिए हम board में आप यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पर जो diode लगा है, उसका यहाँ पर point है, यहाँ पर इसका positive यहाँ पर लग जाएगा जो उसका negative जो wire है उसको हम यहाँ पर, जो ground यहाँ पर लिखा हुआ इसके पास में जो USB port की pin है इसको हम यहाँ पर जोड़ देंगे यहाँ पर हम circuit board को दुबारा से cover में लगा करके, और soldering iron की help से हमने यहाँ पर देखिए, तार को इसको जोड़ दिया है और अब हम इस जो हमारा जो charging यहाँ पर connector है उसको हम यहाँ पर जो होल किया वाँ था उसको यहाँ पर अंदर की तरब यहाँ पर गुसा देते हैं और उसके बाद थोड़ा push करके इसको थोड़ा सा adjust यहाँ पर कर लेते हैं और friends, दुबारा से Bluetooth speaker को यहाँ पर assemble यहाँ पर कर लेते हैं